हेलो दोस्तों, मैं Bisan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों 16 फरवरी की रेसों की और दिल्ली की रेस है दोस्तों, छः रेसें हैं टोटल। पहली रेस दो बज के तीस मिनट में स्टार्ट है और आखिरी रेस पाँच बजे है। कार्ड यार कुछ आ, मतलब डरबी तो बहुत बढ़िया गई, ऑलमोस्ट सारे ही फेवरेट आए और सूरन ने क्या जिसे कहते हैं गजब की राइडिंग करी यार। और सकलेन ने भी आ, सीज करेजियस बहुत बढ़िया राइड किया, शायद यही नाम था। और ओवरऑल बहुत बढ़िया कार्ड गया जहाँ तक मुझे लगता है। और उसके बाद दिल्ली में आ जाते हैं कार्ड थोड़ा सा इस बारी डेंजरी कह सकते हैं आप, या थोड़ा सा ओपन फील्ड कह सकते हैं। यहाँ पे टॉप वर्सेस ऑन फील्ड का या समय नहीं था तो इसलिए मैं सीधा सिलेक्शन में आ जाता हूँ। बट एक बारी थोड़ा सा जो मुझे दिख रहे हैं, जैसे ऑर्चिड्स है, ये एल्यूमिनियम मतलब स्टील में लास्ट टाइम पे आ, कलकत्ता में स्लो निकल के सातवां लगा है। फेवरेट था कोल्ड परस्यूट के आगे, यहाँ पे सरप्राइज कर सकता है। ट्रैक शो नहीं कर रहा है दोस्तों घोड़े का। बेंगलोर के घोड़े, मुंबई के घोड़े, हैदराबाद के घोड़े, दिल्ली में इस बारी हर सेंटर के घोड़े देखने को मिल रहे हैं। आ, मेरा इस रेस में यार मैं सिंगल ही पिक करके चलूँगा, कॉम्प्लिकेटेड रेस लग रही है सारी की सारी। तो पहली रेस में जो मैं घोड़ा पिक करके चलूँगा छः नंबर अस मुद्रिका, मुजम्मिल हाशमी के नीचे ये घोड़ा थोड़ा सा मुझे सही लग रहा है। एक्सेस वेब के साथ में गुड थर्ड लगा था किंग्स क्रेजी के आगे, और इस बारी उम्मीद करते हैं कि दोबारा बोर्ड में देखने को मिले। और सेकंड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1400 मीटर क्लास फोर की है। यहाँ पे जो मैं पिक लेके चलूँगा पाँच number organic monk Dhanu S Devda. और यहाँ पे शूज़ स्टील से एल्युमिनियम हो रहे हैं और गामा के आगे पांचवा लगा था 1400 मीटर में। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा दोस्तों सैनर चार नंबर विवेक जी। ये सनी कुमार से यार कहीं ना कहीं पे बेटर राइडर की उम्मीद करी जा सकती है विवेक जी के नीचे, और उम्मीद करते हैं एक बेटर रन देखने को मिले। उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों थर्ड रेस में हज़ार मीटर क्लास टू की रेस है और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा एक नंबर काया नरेंद्र एस राठौर, एक नंबर का गेट है, हज़ार मीटर की रेस है और हज़ार मीटर ऑलरेडी जीता हुआ है यार। तो यहाँ पे सरप्राइज बिल्कुल एक बेटर रन या सरप्राइज कह लो, क्योंकि अभी दो रन चौथा चौथा और फ्रंट रनर है, सबसे बड़ी बात यह है। और दूसरा घोड़ा इसी रेस में पिक करके चलूंगा दोस्तों दो number adorable Dhanu S Devda. Gate काफ़ी बाहर का लग रहा है यार, बट घोड़ा मतलब गुड थर्ड लगा हुआ है ज्वेलर के आगे स्टील में, तो पोटेंशियल है घोड़े पे यार। और भी घोड़े हैं इसी रेस में यार। और एक ये घोड़ा भी है, क्या नाम है इसका, माई आर्मर एच एम अक्से के नीचे। बट पिक यार मैं इन्हीं में लेके चलूंगा, एक नंबर का या दो number adorable Dhanu S Devda.
चौथी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1200 मीटर क्लास थ्री की रेस है। यहाँ पे भी काफ़ी घोड़े हैं यार। एक नंबर है कोलोनन हाटी नरेंद्र एस राठौर के नीचे, बिल्कुल ये सरप्राइज। दो नंबर बिग डैडी और पावरफुल रेंजर भी स्टील से एल्युमिनियम हो रहा है, घोड़ा बनता है। तो यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा छः number angel in my heart Dhanu S Devda. तो जैसा यार मैं बता रहा हूँ कि रेसें काफ़ी मतलब ओपन फील्ड के हिसाब से लग रही है, तो मैं सिलेक्शन भी काफ़ी सॉल्ट लेके चल रहा हूँ कि अगर ये सिंगल घोड़ा आ जाए या प्लेस मिले तो आप प्लेस ज़्यादा कंसिडर करें, क्योंकि जो टॉप घोड़ा लग रहा है अब ये चार नंबर के छः नंबर की अगर मैं बात करता हूँ angel in my heart Asu Tenzing के आगे फेवरेट था घोड़ा और गुड सेकंड लगा है। पहली बात तो फेवरेट ही बहुत बड़ी बात है कि फेवरेट था, और उस दिन मैं असु तेंजिंग को ही पिक करके चला था, मुझे याद है। और असु तेंजिंग यार डर्बी में चौथा लगा है घोड़ा, तो बिल्कुल कहीं ना कहीं पे ये घोड़ा बनता है यार यहाँ पे। और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों पांचवी रेस में 1100 मीटर क्लास फाइव की रेस है। तो इस रेस में जो मेरा पिक रहेगा सिंगल ही हॉर्स पिक करके चलूँगा, तीन नंबर मैकेंजाई, यहाँ पे धानु एस देवड़ा, कालोस के आगे अर्जुन ने राइड किया था, गुड सेकंड लगा है घोड़ा यार। और यहाँ पे कहीं ना कहीं पे इस बार तो जॉकी का बेनिफिट होना चाहिए, उससे पहले भी थर्ड लगा इम्बाली के आगे, फिर गामा के आगे सेकंड। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे सरताज सिंह जी का ये घोड़ा जीते। और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों छठी रेस में 1100 मीटर की रेस है, क्लास फाइव डिवीज़न टू। और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा छः नंबर पिक करके चलूँगा असु पुस्किन जी एस शेखावत के नीचे। लास्ट टाइम दोनों रन स्लो हैं यहाँ पे, इस बारी अगर उम्मीद कर सकते हैं कि अगर घोड़ा गेट से सही निकले तो एक बेटर रन या अपसेट कर सकता है यहाँ पे। और तीन number royal baby are Yusuf. ठीक है दोस्तों, दिल्ली के लिए ऑल द बेस्ट. बस यही कहूँगा, कार्ड काफ़ी छोटा है छोटा है बट काफ़ी डेंजर भी दिख रहा है पंटर के लिए। तो आप देखें, एंजॉय करें या सेफ प्लेस को कंसिडर करें। ठीक है दोस्तों, ऑल द बेस्ट यार, और बेस्ट ऑफ लक आपको दिल्ली के लिए। और कार्ड को समझ के जो भी है अपने रिस्क में देख के करें। और उसके बाद मिल जाते हैं आपसे सत्रह फरवरी की रेसों में, मद्रास और बेंगलोर है, दो रेसें फिर सेम डे में। ठीक है दोस्तों, all the best, bye, take care मेरे भाइयों, बाय यार।